हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? चलिए उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन आता है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी नई जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए आज की कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। ola Company ने एक बहुत बड़ा बदलाव किया है और ये उन्हें करना भी चाहिए था। अगर नहीं किए होते तो इन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान सहना पड़ता और फिर काफ़ी लोगों की नज़रों में ये गिर जाती, ये कंपनी फिर एक बाइक नीचे आ जाती। और इसी वजह से कंपनी ने ये काम किया है और ये कदम उठाया है। और मैं आपको बताऊँ क्या चीज़ वो किया गया है और क्यों किया गया है, तो आपको पता होगा इनका जो नेक्स्ट परचेज विंडो था वो ओपन होने वाला था फ़र्स्ट पेमेंट के लिए। जैसे कुछ लोगों ने रिजर्वेशन, जो भी लोगों ने रिजर्वेशन किया है फोर नाइन नाइन दे करके, उनके लिए परचेज विंडो स्टार्ट होने वाली थी एक नवंबर को। बट वो एक नवंबर को स्टार्ट न होके कंपनी ने फिर से बदलाव किया है और वो जो बदलाव है वो हो चुका है सोलह दिसंबर के डेट पर। अब क्यों किया कंपनी ने ऐसा? क्योंकि इनका अभी तक मार्केट में पहला डिलीवरी जो करना था वो उन्होंने किया ही नहीं। फर्स्ट बुकिंग हो चुकी है और बहुत सारे लोगों ने बुक किया है। ग्यारह सौ करोड़ रुपए का इनका बिजनेस भी हो चुका है। उसके अलावा अभी तक एक भी स्कूटर किसी के हाथ में नहीं दिखा, एक भी इनका टेस्ट राइड नहीं हुआ। और उसके बाद फिर से अगर ये अपना बुकिंग का विंडो चालू करते, फर्स्ट पेमेंट विंडो चालू करते, तो कस्टमर का जो रिएक्शन होता और जो बुकिंग जो पहली बारी हुई थी उतना कभी भी नहीं होती। और इसको देख करके आ, इनका जो सिस्टम है वो बिल्कुल डाउन चला इनका मार्केट जो है वो डाउन जाता। अदर कंपनियां इनके ऊपर उंगली उठाती, कमेंट करती कि आप तो एक बार में इतना बेचे, दूसरी बार में ये बिल्कुल नीचे जा चुके हैं। तो इसीलिए लोग कंपनी वाले ने सोचा है कि सबसे पहले हम टेस्ट राइड दें, इसके बाद से स्कूटर डिलीवर्ड करेंगे, फिर कस्टमर का बहुत सारा वीडियो आएगा, बहुत सारे लोग उसको लेके जब सर्टिफाइड होंगे तो बुकिंग जब दूसरी वाली बुकिंग चालू करेंगे तो उसमें बुकिंग कमाल की होने वाली होगी। यानी कि बुकिंग जो होगा वो पहली बुकिंग से भी ज़्यादा होगा, जिससे इनका जो मार्केट होगा ऑटोमेटिक हाइप कर जाएगा और काफ़ी अच्छा खासा मार्केट क्रिएट कर लेंगे। लेकिन वो तब होगा जब इनका जो पहला स्कूटर है ये काफ़ी, जो पहली बार डिलीवरी करेंगे वो काफ़ी बेस्ट स्कूटर और निकले, क्योंकि कस्टमर का यहाँ पर रिव्यू क्या होगा कि पॉजिटिव भी आ सकता है, निगेटिव भी आ सकता है। वो तब होगा जब हाथ में लोगों के डिलीवर्ड होगा, उसके बाद तो लोगों की कमियाँ अच्छाइयाँ स्कूटर की आनी चालू होंगी। और उसके बाद अगर ये स्कूटर अच्छा निकला तो सच है कि कमाल का रिस्पांस मिलने वाला है। इसी वजह से कंपनी ने जो नेक्स्ट परचेज पेमेंट वाली विंडो थी वो बंद कर दी, ताकि इन्हें आ, किसी गलत चीज़ों का सामना न करना पड़े, लोगों को उल्टे सीधे कमेंट इनके न सहने पड़े। इस चीज़ को लेकर के और इनकी मार्केट कभी डाउन ना हो, इसको लेकर के ये किया और ये करना ही चाहिए था इनको। ये मुझे देख कर के खुशी हुई। बहुत सारे लोगों को इससे डीमोटिवेशन मिला होगा, लेकिन मैं इन चीज़ से लेकर के काफ़ी खुश हूँ कि एक अच्छी बात है। पहले भाई जिनको, जिन्होंने बुक किया कम से कम उनके पास तो स्कूटर आए पहले, तो वो तो कम से कम राइड करके लोगों को बताया, उसके बाद ये पता चले कैसा है कैसा नहीं है। और जो भी बुकिंग करना चाहते हैं भाई, मैं आपसे बता दूं अभी मत करिए। पहला पेमेंट जो लोगों ने पहले बुक कर रखा है उनके पास तो कम से कम स्कूटर आ जाने दीजिए, कम से कम वो तो चला करके आपको बता दें, फिर आप बुक करिए। आपको रिजर्वेशन करना आप करके रखिए। अब नेक्स्ट पेमेंट विंडो तो ओपन होने वाली है 16 दिसंबर से। अब देखते हैं 16 दिसंबर को ये बिल्कुल ओपन हो जाती है कि फिर से डेट चल टलता है, क्योंकि कंपनी का क्या है बार बार डेट चेंज करने का इनका ना अपना, इस समय तो मुझे बस यही दिख रहा है कि इन्हें बहुत आसान लगता है, कर देते हैं। एक अभी डेट आया नहीं, अगली डेट मिल जाती है। तो हो सकता है दिसंबर में अगर सही से लोग सर्टिफाइड नहीं हुए तो ये जो आपका 16 दिसंबर है वो आगे भी बढ़ जाए, तो ऐसा हो सकता है। ये कंफर्म नहीं मैं कह सकता कि 16 दिसंबर को जो है वो होगा, लेकिन अभी जो डेट कंपनी ने दिया है वो 16 दिसंबर से नेक्स्ट परचेज विंडो जो है वो स्टार्ट होगी, ये कंफर्म हो चुका है। और दूसरी बात बता दूं, अगर ये पेमेंट विंडो स्टार्ट हो जाती तो लोगों के दिमाग में बस यही जाता कि कंपनी क्या कर रही है, पैसे लूट रही है। तो ये यहाँ पर लोगों को लगता कि मतलब बस कंपनी को पैसे की कमी है, वो कंपनी पैसा अपने यहाँ रख ले रही है, उसके बाद से फिर ये चीज़ें की जा रही हैं। तो एक भाई ने कमेंट किया था कि कंपनी के पास 200 डॉलर ऑलरेडी हैं, तो 200 मिलियन डॉलर उन्होंने बताया था, इतने रुपए हैं, चलिए इतने रुपए हैं, मुझे नहीं पता, कंपनी ऐसा क्लेम करती है, आपको ऐसा पता है, मैंने भी पता किया है, लेकिन जो भी है अच्छी बात है, इतना है, लेकिन कंपनी को इतना डेट नहीं देना चाहिए, इतना बार बार चीज़ें नहीं, क्योंकि अगर ये सब मिल रहा है मतलब कंपनी पहले से पूरी तैयारी के साथ नहीं आई है मार्केट में। पहले स्कूटर लॉन्च कर दिए जैसे तैसे करके और सीधा बस बुकिंग स्टार्ट करवा दो, उसके बाद से अब क्या कर रहे हैं, अब फिर लगातार ये काम करते जा रहे हैं। काफ़ी मुझे पता है कंपनी काफ़ी मेहनत कर रही है, क्योंकि जितना हम कस्टमर का प्रेशर जा रहा है ना, उसके हिसाब से कंपनी भी काफ़ी प्रेशराइज में है और काफ़ी वर्क ये लोग किए जा रहे हैं। लेकिन अगर ये सारा कुछ पहले ही करके लॉन्च करते भाई चलो 2022 में सीधा लॉन्च करते, पूरा जितना करना था सब करते, उसके बाद से जो कुछ कहते टाइम पे टाइम पे होता तो फिर लोगों को कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती। लेकिन ऐसा काम किया कि फिर अभी प्रॉब्लम है और इनको इसी वजह से बार बार डेट देना पड़ रहा है, जिससे वजह से कस्टमर डीमोटिवेट हो रहे हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम है। अब ola Company वाले भी इस चीज़ को खुद फील कर रहे हो, खुद समझ रहे होंगे, मुझे कहने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। तो ये सारी बातें थीं।
जो डिलीवरी डेट को लेकर के आपका सिस्टम है, बाकी सारा कुछ, उसके ऑलरेडी रिगार्डिंग मेरे ऊपर एक वीडियो मैंने बना रखा है, चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो उसे जा कर के आप ज़रूर एक बार वॉच करिएगा, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो ओके, बस इस वीडियो में इतना ही बताना था। Okay, take care, have a great day.